जय शंकर जी, जय श्री राम, सीताराम। आज की इस वीडियो में जानेंगे कि हम अक्सर भगवान महादेव को कच्चा दूध चढ़ाते हैं, पर हमें ये पता होना चाहिए कि भगवान महादेव पर कच्चा दूध चढ़ता क्यों है। तो shivpuran के अंतर्गत एक बहुत अच्छी कथा मिलती है, उसमें वर्णित है कि एक बार भगवान शंकर अपनी गौशाला में सभी देवताओं का आवाहन किया। सभी देवता वहाँ चलकर आए, गणेश पूजन किया गया और एक दिव्य सिंहासन बनाया गया। उसी समय भगवान महादेव ने भगवान नारायण को उस दिव्य सिंहासन पर बैठाया। सबसे पहले पूजा महादेव ने अपने हाथों से नारायण की की, फिर सभी देवताओं ने भगवान नारायण की पूजा की। फिर भगवान महादेव ने नारायण से कहा, मेरी इस गौशाला के मालिक तुम हो और तुम्हें ही मेरी गौशाला को संभालना है। फिर नारायण ने स्वीकार कर लिया। फिर कृष्ण के रूप में उन्होंने गौशाला को संभाला। फिर नारायण ने गौ माता की कच्ची दूध से भगवान भोलेनाथ को स्नान कराया। उस स्नान से भगवान महादेव इतने प्रसन्न हो गए, इतने प्रसन्न हो गए कि उन्होंने प्रसन्नता के मारे कहा, जो कोई भी गौ माता के कच्चे दूध से मुझे स्नान कराएगा मैं उसकी वंश वृद्धि नहीं रुकने दूंगा। इसलिए भगवान कृष्ण आज भी गोलोक में हैं और गौ माता के कच्चे दूध से आज भी भगवान महादेव का अभिषेक करते हैं। और आप सबने देखा है कि भगवान कृष्ण जब धरती पर आए तो उनका खानदान कितना बड़ा रहा भगवान शिव की कृपा से। अगर वैज्ञानिकता से देखा जाए तो शिवलिंग से एक दिव्य ऊर्जा निकलती है और हमारे ग्रंथों के द्वारा हमारे अंदर प्रवेश करती है। शिवलिंग पर जब हम दूध चढ़ाते हैं तो शिवलिंग पर दूध चढ़ाने से हमारे अंदर की नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है, नकारात्मक सोच समाप्त हो जाती है। जो नियम से चालीस दिन तक शिवलिंग पर दूध चढ़ाता है उसका पागलपन दूर हो जाता है, मिर्गी आदि रोग समाप्त हो जाते हैं। बस थोड़ी देर दूध चढ़ाकर कुछ क्षण वहाँ रुकें तो उस पिंडी में से जो एक दिव्य ऊर्जा निकलती है वो ऊर्जा वहाँ के वातावरण को शुद्ध कर देती है। फिर उस समय वही शक्ति हमारे अंदर प्रवेश करती है। यहाँ तक वर्णित किया गया है कि जो नपुंसक है ऐसे में वो भगवान शंकर को दूध चढ़ाते हैं तो उनकी रोग दूर होकर संतान सृजन कर पाने में वो सक्षम हो जाते हैं। तो हमारे ग्रंथों के अनुसार वर्णन किया गया है कि देवताओं के ऊपर हम जो भी दूध चढ़ाते हैं वो कभी निरर्थक नहीं जाता, वो किसी न किसी उद्देश्य, किसी न किसी कारण से ही चढ़ता है। इसलिए बड़ी श्रद्धा के साथ भगवान शिव को हम जल मिश्रित दूध चढ़ाते हैं। हर हर महादेव।